हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Redmi Note 5 Pro इसके ऊपर आप custom rom कैसे इंस्टॉल करोगे, कोई भी लेटेस्ट Android वर्जन वाला custom rom. और यहाँ पर जो मैं custom rom install करने जा रहा हूँ ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी तगड़ा वाला custom rom है, जो कि काफ़ी बेटर आपका परफॉर्मेंस और बैटरी बैकअप तो बढ़ाएगा ही, प्लस बहुत तगड़े तगड़े Android 16 के जो है लेटेस्ट फीचर्स के साथ आएगा। और इस गाइड को फॉलो करके आगे आने वाले कोई भी Android 16 या फिर आगे Android 17 जो भी कस्टम रोम्स आएंगे उनको आप फ्लैश कर सकते हो इसी मेथड का यूज़ करके। और आप बार बार रोम कैसे चेंज करना है वो भी मैं इस वीडियो में कवर कर दूंगा, मतलब विदाउट डेटा लॉस के बार बार आप जो है अपना custom rom चेंज कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कस्टम रोम्स ट्राई करके मजे ले सकते हो। वीडियो पूरा एंड तक देखना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और नीचे हाइप का बटन है उसको भी दबा देना। तो चलिए without any wasting of time let's begin. Okay, यहाँ पर प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बता देना चाहता हूँ। अगर आपने अभी तक अपने फ़ोन का बूटलोडर अनलॉक नहीं करा है, कोई भी custom rom अभी तक इंस्टॉल नहीं करा है, लाइक मैं अभी Android 13 पे हूँ मेरे इस Redmi Note 5 Pro के ऊपर जो कि डर्फी OS है, बट अभी तक आपने अपना बूटलोडर वगैरह अनलॉक नहीं करा है तो उसको कर लो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। Xiaomi का बूटलोडर अनलॉक कैसे करना है विद पीसी विदाउट पीसी, दोनों वीडियोस डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी, जाके उस वीडियो को देखो, अनलॉक करो। ओके, चलो अभी बढ़ते हैं प्रोसेस के ऊपर। यहाँ पर आप फाइल्स वगैरह कैसे डाउनलोड करोगे, कहाँ से डाउनलोड करेंगे ये एक्सप्लेन करता हूँ। तो मैं डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का एक चैनल का लिंक दे रहा हूँ, उसको ज्वाइन करो। जैसे कि आप देख सकते हो डार्क एलेक्सर करके, ठीक है, इसको ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पर डिस्कस ग्रुप और आपको जो है अपडेट ग्रुप, यहाँ पे मैं दोनों की लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, अपडेट चैनल और डिस्कस ग्रुप की। तो देखो यहाँ पे आप जैसे ही ज्वाइन हो जाओगे, यहाँ पर आपको डाउनलोड करने के लिए बहुत सारे रोम्स मिल जाएंगी, Android 16, Android 15, different different नाम से, जैसे कि ये अभी मैट्रिक्स ओएस है। ठीक है, तो यहाँ पर ये डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिल चुका है, मैं डाउनलोड पे क्लिक कर रहा हूँ। जो लिंक दिया है डाउनलोड का उस पर क्लिक करा, फिर यहाँ पे आया। अब यहाँ पे मेरे को दो ऑप्शन मिलेंगे। देखो जब डाउनलोड करने जाऊँगा तो वेनिला करके लिखा है, मेरे को वेनिला नहीं चाहिए। उसके बाद नीचे फिर से क्लिक करा, सेम वर्जन का है बट जी ऐप्स है। तो एक बात ध्यान रखना, जी ऐप्स और वेनिला में डिफरेंस ये होता है कि वेनिला मतलब जिसमें प्ले स्टोर वगैरह गूगल ऐप्स नहीं होते हैं, और जी ऐप्स बोले तो जिसमें आपको प्ले स्टोर गूगल ऐप्स सारा कॉम्बिनेशन के साथ आता है। तो बेटर रहेगा हमेशा आप जी ऐप्स वाले वर्जन के साथ जाओ। जैसे कि सेम वर्जन के दो फाइल थे, बट जब मैंने उनका नाम ओपन करा तो क्या दिखा मुझे, एक वेनिला था और दूसरा क्या था, जी ऐप्स। तो हमें कौन सा डाउनलोड करना है, हमेशा जी ऐप्स वाला डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे मैंने डाउनलोड पे लगा दिया है। ठीक है, कोई भी रोम डाउनलोड करो, मैं सिर्फ एग्जाम्पल दिखाने के लिए, पर्पस के लिए ओपन करके दिखाया। ओके, अब यहाँ पे मैंने रोम तो डाउनलोड कर ली। ठीक है, अब फ्लैशिंग गाइड मेंशन होगा तो फ्लैशिंग गाइड यहाँ से चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे हम चलते हैं ग्रुप के अंदर, यहाँ पे अब आ, आ, यहाँ पे डिस्कस ग्रुप के अंदर हमें जाके एक बार चेक करना है। तो ये डिस्कस लिखा है ना ग्रुप लिंक, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, इसको क्लिक करोगे ओपन होगा। ओपन होने के बाद जो रिक्वायर्ड फाइल्स है इस रोम को फ्लैश करने के लिए वो डाउनलोड करनी पड़ेंगी। रोम डाउनलोड कर लिया, मतलब वो जो रोम था वो डाउनलोड किया, बट और भी तो फाइल्स लगेंगी ना, लाइक कस्टम रिकवरी हो गया, डिक्रिप्ट करने के लिए डीएफई हो गया, तो ये सब चीज़ें कहाँ मिलेगी, ये डिस्कस ग्रुप में। तो ये देखो डिस्कस ग्रुप मैंने अभी ज्वाइन किया है, यहाँ पे स्लैश लिख के नोट्स लिखो, ठीक है, स्लैश लिख के नोट्स लिख के एंटर करो। उसके बाद यहाँ पर ना नोट्स आ जाएंगी। नोट्स बोले तो यहाँ पे बिल्कुल आपको उन्हीं के अंदर फाइल का लिंक वगैरह सब मिलता है। तो यहाँ पे नोट्स देखो यहाँ पे क्या क्या है, तो हमें लगने वाले क्या क्या चीज़ें हैं।
कस्टम रिकवरी। तो कस्टम रिकवरी यहाँ पे हम ढूंढते हैं तो हमको ऑरेंज फॉक्स की कस्टम रिकवरी ढूंढनी है। तो यहाँ से जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो डायनामिक रिकवरी करके लिखा हुआ है, हमें ये डायनामिक रिकवरी जो लिखा है इसको टाइप करना पड़ेगा। मैंने कॉपी किया, Android हो तो कॉपी कर लोगे, यहाँ पे हैश लिखोगे, पहले तो हैश लिख के फिर आ, जो कॉपी है वो करके एंटर करोगे। लेकिन उससे पहले ये देखो, ये रोम के लिए जो फ्लैशिंग गाइड है वो पढ़ना है आपको, मतलब कौन सी कौन सी चीज़ें लगेगी। तो ठीक है, वो वहीं पे लिखा होगा, नहीं लिखा होगा तो मैं जो प्रोसेस बता रहा हूँ उसको फॉलो कर लेना। तो यहाँ पर आपको हैश लिखना है और ये डायनामिक रिकवरी इसको एंटर करोगे, लिखा एज इट इज़, यहाँ पे रिकवरी आ गई। ठीक है, ये रिकवरी किस काम आती है, हमको रोम फ्लैश करने के लिए। तो इस रिकवरी को डाउनलोड करो। ठीक है, और यहाँ पे कुछ चीज़ें मेंशन है रिकवरी के जिप फाइल के ऊपर ही, पहले क्या करना है, कैसे रिकवरी पे बूट करना है, फिर डायलिविक कैच है, वाइप करना है, फॉर्मेट करना है, लिखा है, तो इसको फॉलो करना है हमको। ठीक है, तो नोट डाउन कर के रखना है इस चीज़ों को। तो हमने तीन दो चीज़ें डाउनलोड करी, एक रोम, दूसरी कस्टम रिकवरी, कौन सी, ऑरेंज फॉक्स की डायनामिक रिकवरी। अब वो तीसरी फाइल लगेगी क्या, कौन सी फाइल, DFE। अगर आप डिक्रिप्टेड यूजर रहना चाहते हो, मतलब बार बार आप रोम्स चेंज करना चाहते हो विदाउट डेटा लॉस के, तो आपको अपने फोन को करना पड़ेगा डिक्रिप्ट। ठीक है, तो वो कैसे करते हैं, क्या करते हैं, मैं बताता हूं आगे। अब यहाँ पर मैंने जो फाइल्स है वो डाउनलोड करके रख ली, कौन सी, ऑरेंज फॉक्स रिकवरी और आ, रोम और DFE। ठीक है, कहाँ से करना है, कैसे करना है, लिंक पूरे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगी। उसके बाद आपको आना है अपने पीसी के ऊपर। पीसी होगा तो ठीक है, पीसी नहीं होगा तो आप दूसरे फोन से भी कर सकते हो फ्लैश। कस्टम रिकवरी इंस्टॉल करनी है खाली। कैसे करोगे आप, जो है जो जिप फाइल मैंने ऑरेंज फॉक्स के डाउनलोड करने लगाया था उसको एक्सट्रैक्ट करोगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको जो है प्लेटफॉर्म टूल्स करके एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, अगर पीसी यूज कर रहे हो तो उसको एक्सट्रैक्ट करोगे प्लेटफॉर्म टूल्स को। प्लेटफॉर्म टूल्स को एक्सट्रैक्ट करने के बाद एक जिप बनेगा प्लेटफॉर्म टूल्स करके, उस जिप को फोल्डर बनेगा। फोल्डर बनने के बाद उस फोल्डर के अंदर आपको रिकवरी डालनी। कौन सी रिकवरी भाई, जो ऑरेंज फॉक्स रिकवरी आपको डाउनलोड करने लगा है ना, उसको एक्सट्रैक्ट करना, वो जिप में रहेगा। एक्सट्रैक्ट करोगे तो रिकवरी मिलेगी उसके अंदर, उस रिकवरी को पेस्ट कर दोगे कहाँ, प्लेटफॉर्म टूल्स के अंदर। ये फोल्डर बनेगा जब प्लेटफॉर्म टूल्स का जिप एक्सट्रैक्ट करोगे तो। अब उस फोल्डर के अंदर ओपन करके वहां पे आपको सीएमडी डालना है, एंटर करना है और यहाँ पर एक कमांड विंडो खुलेगा। सबसे पहले आपका डिवाइस कनेक्ट है कि नहीं वो चेक करो। तो सबसे पहले तो अपने फोन को फास्ट बूट में कनेक्ट करना है। फास्ट बूट में कैसे कनेक्ट करते हो पता है ना आपको, फोन को स्विच ऑफ कर देना, फिर वॉल्यूम डाउन और पावर की दबाना तो वो फास्ट बूट में जाएगा। पावर की छोड़ देना, जैसे ही फोन वाइब्रेट करता है वॉल्यूम डाउन नहीं छोड़ना है। ओके, फास्ट बूट में गया तो एक लोगो आता है, फिर फोन को कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको सीएमडी डालने के बाद फास्ट बूट डिवाइसेस एंटर करोगे तो यहाँ पे डिवाइस शो करेगा। उसके बाद नेक्स्ट कमांड देखो, fast boot space flash space recovery, और उस रिकवरी को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। उसके बाद एंटर करोगे तो रिकवरी फ्लैश हो जाएगी। अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कस्टम रिकवरी कैसे फ्लैश करते हैं इससे रिगार्डिंग वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है विदाउट पीसी वाला, वो जाके देखो।
जैसे ही यहाँ पे रिकवरी फिनिश हो जाता है फ्लैश, उसके बाद आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दबा के रखना है एक साथ। जैसे ही फोन ऑफ होगा पावर बटन छोड़ना है, वॉल्यूम अप छोड़ना नहीं है जब तक ऑरेंज कलर का लोगो नहीं आएगा, ऑरेंज फॉक्स रिकवरी ओपन नहीं होगी, छोड़ना ही नहीं। ये देखो जैसे ही ऑरेंज फॉक्स की रिकवरी खुलती है इस तरह से आप जो है वॉल्यूम अप छोड़ सकते हो। अब नेक्स्ट स्टेप क्या, अब आपको जो है जैसे कि रिकवरी हमने डाउनलोड करा था कुछ वहाँ पे कुछ चीज़ें मेंशन थी, उनको फॉलो करो। पहले क्या करना है, फॉर्मेट डेटा, इसलिए यहाँ पे आओगे वाई एस लिखोगे, एंटर करोगे। ओके, फॉर्मेट डेटा जैसे ही यहाँ पे कंप्लीट होगा उसके बाद नेक्स्ट स्टेप मैं आपको समझाता हूँ क्या करना है। सेंटर बटन दबाओ, यहाँ पे आपको रिबूट पे आना है, रिबूट टू रिकवरी पे क्लिक कर देना है, मतलब रिकवरी पे क्लिक करोगे तो फोन आपका क्या होगा, बंद होगा, फिर से रिकवरी में बूट करेगा और जो भी इंक्रिप्शन है उसको हटाएगा और प्रॉपरली यहाँ पे सारे फाइल्स आप शो होंगी अभी, ठीक है। तो अब एक काम कर सकते हो, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, डाल्विक कैचे और यहाँ पे कैचे डेटा, इन सबको टिक करके वाइप करना है। जो बॉक्स बताए उनको वाइप करो। फिर से यहाँ पे फॉर्मेट डेटा करो, वाइस लिखो, फॉर्मेट डेटा फिर से करा, दो बार करा, ओके। उसके बाद फिर से रीबूट टू रिकवरी करना है एक बार, ठीक है। जैसे बोल रहा हूँ वैसे ही फॉलो करना, वरना आपका फोन लोगो पे अटक जाएगा या फिर दिक्कतें आ सकती है। तो नोट दिस पॉइंट, ओके। तो यहाँ पे रिकवरी फिर से ओपन हो रही है और जैसे ही रिकवरी फिर से ओपन हो जाएगी, नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, यहाँ पे आपको माउंट पे आना है। माउंट पे आने के बाद यहाँ पर आप जो है आ, एक तो आप जो है माइक्रो एसडी कार्ड में अपना रोम रख सकते हो, जो भी फाइल्स बताई वो, ओके। और फिर से यहाँ पर जो है जो चीज़ें मैंने वाइप करने करी है वही चीज़ें फिर से वाइप करूँगे, डाल्विक के डेटा वगैरह। वाइप होने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है आपको, अभी फ्लैश करना है। फ्लैश कैसे करोगे, सबसे पहले सिलेक्ट स्टोरेज करोगे। सिलेक्ट स्टोरेज करने के बाद वहाँ पे माइक्रो एसडी कार्ड में या पेन ड्राइव में जो है फाइल्स रख लेना। उसके बाद पहले रोम फ्लैश करोगे, हो गया फ्लैश। फिर यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, फॉर्मेट डेटा आपको एक बार कर लेना है। मैंने क्या फ्लैश करा, सिर्फ रोम फ्लैश करा, बाकी कुछ फ्लैश करा क्या नहीं। Format data flash, format data कर दिया, रोम फ्लैश करने के बाद उसके बाद रीबूट पे मैंने क्लिक कर दिया, खत्म बात। अब यहाँ पर यहाँ पे फटाफट सेटअप कर लेता हूँ, ओके। और सेटअप होने के बाद यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि देख सकते हो project infinity X ROM flash करा है लेटेस्ट Android 16, जो कि काफ़ी तगड़ा रोम है और बहुत अच्छे से चलता है। बैंकिंग ऐप्स वगैरह बढ़िया चलती है। बैंकिंग ऐप्स से रिलेटेड कुछ इशू आ रहा है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। अगर बैंकिंग ऐप्स में रूट डिटेक्शन वगैरह आ रहा है, चला नहीं पा रहे हो बैंकिंग ऐप्स, वो भी चला पाओगे। मतलब पुराने फ़ोन में लेटेस्ट Android का मर्जा विथ लेटेस्ट फीचर्स, और यहाँ पर कस्टम कर्नल वगैरह ऐड करोगे तो काफ़ी तगड़ा आउटपुट, परफॉर्मेंस और बैटरी बैकअप भी देखने को मिलेगा आपको। बढ़िया रोम है, ट्राई करो प्रोजेक्ट इन्फिनिटी एक्स। वैसे मैंने आपको मैट्रिक्स ओएस कैसे डाउनलोड करते हैं वो दिखाया है, ओके। अब आप में से कुछ लोगों को क्वेश्चन होगा, भाई आपने तो बोला था कि हम रोम कैसे चेंज करेंगे बार बार, तो इसके लिए आपको एक वीडियो देखना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, how to decrypt any Android phone.
तो उसमें क्या होता है कि पहले Android फ़ोन को हमें डिक्रिप्ट कर लेना पड़ता है, उसके बाद जो है जब चाहो तब आप जो है रोम फ्लैश करके एक डीएफई फाइल आती है उसको फ्लैश करोगे तो आपको फॉर्मेट डेटा करने की जरूरत नहीं, मतलब आपका डेटा लॉस नहीं होगा, रोम जितने चाहे उतने चेंज कर सकते हो। तो वो बड़ा कंसेप्ट हो जाएगा, इसलिए उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, खाली वो वाला वीडियो देखो आप, उसके बाद जितने रोम्स चाहिए उतने चेंज कर सकते हो अपने Redmi Note 5 Pro हो या फिर किसी भी फोन के ऊपर। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना और प्लीज हाइप बटन दबाना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care.